दरअसल vodafone idea का ज़रा चार्ट देखिए, यहाँ पे हम देख रहे हैं कि बैंक गारंटी की छूट के चलते स्टॉक में काफ़ी अच्छी जंप होता हुआ नजर आ रहा है और काफ़ी लोग का सवाल है इस पे, क्योंकि आज का जो जंप है वो 10% से ज़्यादा का है। तो काफ़ी लोग इसमें कंफ्यूज है कि इतना भागने के बाद क्या यहाँ पे खरीदारी करनी चाहिए या थोड़ा नीचे आने के लिए रुकना चाहिए। हालांकि अगर चार्ट पे देखें तो स्टॉक 20 डीएमए पे पिछले तीन महीने में कुछ काफ़ी स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस ले रहा था और अब 20 डीएमए को पार करता हुआ नजर आ रहा है। तो यहाँ पे आपकी क्या राय बन रही है?
देखिए, फिलहाल के लिए तो मैं कमेंट करने से बचूंगा क्योंकि ये एक न्यूज ड्रिवन स्टॉक है। टेक्निकली इस पे प्रिडिक्शन देना थोड़ा मुश्किल है और पहले भी देखा गया है कि जब क्रैक देखने को मिलता है तो काफी शार्प होता है। तो मेरे ख्याल से यहाँ पर स्टॉक को अवॉइड करें तो बेहतर रहेगा।
ठीक है, स्टॉक को अवॉइड कीजिए। vodafone idea आ, क्या व्यू देंगे? देखिए, मतलब सत्रह परसेंट के आसपास चढ़ा था, बारह परसेंट अभी रह गया, क्योंकि क्लैरिटी अभी भी नहीं है। ये तो एक सिर्फ राहत है, लेकिन सिर्फ रा, लेकिन सिर्फ राहत से शेयर चलते नहीं है, आगे की विजिबिलिटी होनी चाहिए बिजनेस को लेकर के, आखिर बिजनेस मोमेंटम कैसा है, क्लाइंट्स एडिशन कैसे, मतलब सब्सक्राइबर एडिशन किस तरह का हो रहा है, ये तमाम चीज़ें, फाइव जी को लेकर कंपनी क्या कर रही है, तो बहुत सारे ऐसे सवाल हैं जिनके जवाब अभी भी निवेशकों को मिल नहीं रहे। ये एक फौरी उछाल हम कह सकते हैं कि, कि लोअर लेवल पर अब चूंकि अट्ठारह उन्नीस रुपए से गिरते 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 ये शेयर सात रुपए के भी नीचे चला गया था, तो वहां से थोड़ी सी बाइंग कह सकते हैं कि एक रिलीफ बाइंग है ये शेयर में। तो ये कन्विक्शन नहीं आ पा रहा है इस पर मानस जी का भी। मानस जी ये बताइए कि अगर किसी को डिफेंस में एक शेयर अगर चुनना।